नमस्कार, आप देख रहे हैं Panchpargana khabar और मैं हूं आपके साथ मानवी ठाकुर। शुरुआत करते हैं आज की खास खबरों से। दियोड़ी मंदिर प्रकरण को लेकर आदिवासी समाज की उनतीस सितंबर को Tamar के तोडांग मैदान में एक बैठक आयोजित हुई। बताया जाता है आदिवासी जनाक्रोश रैली निकाली जाएगी। इसको लेकर लोगों को जागरूक किया जा रहा है ताकि अपनी समाज की एकता की ताकत दिखाई पड़े। दियोड़ी मंदिर में तालाबंदी के आरोप पर पूर्णचंद्र सिंह मुंडा और राधा कृष्ण मुंडा को Tamar पुलिस ने गिरफ्तार कर जेल भेजने के बाद से ही आदिवासी समुदाय के लोग नाराज और आक्रोशित हैं। गिरफ्तार के बाद दियोड़ी गांव के फुटबॉल मैदान में आदिवासी समुदाय के द्वारा एक बैठक आयोजित की गई थी। इसी बैठक में सर्वसहमति से उनतीस सितंबर को आदिवासी जनाक्रोश महारैली निकालने को लेकर तिथि तय हुआ है। जानकारी होगी कि सभा बैठक के नेतृत्वकर्ताओं का कहना है कि दियोड़ी मंदिर में जो ट्रस्ट बना है गलत है। ट्रस्ट के माध्यम से बलि चढ़ाने से लेकर वाहन पूजन में भी टोकन मनी वसूला जाता है। जो श्रद्धालु बाद में आएंगे, यदि उनके पास पैसा है तो दो सौ रुपए देकर लाइन में खड़ा होना नहीं पड़ेगा, तुरंत उसे पूजा कराया जाएगा, मंदिर का दर्शन करेंगे। और जिनके पास पैसा नहीं है वो श्रद्धालु लाइन में खड़े होकर अपनी बारी का इंतजार करेंगे, उसके बाद निःशुल्क पूजा कर पाएंगे। मंदिर परिसर में जमीन अतिक्रमण हटाने समेत सुंदरीकरण पर नेतृत्वकर्ताओं तक का तर्क है कि बिना ग्राम सभा के सहमति से प्रशासन काम नहीं कर सकती। इन्हीं विषय बिंदुओं को लेकर दियोड़ी मंदिर प्रकरण चर्चाओं में है। दियोड़ी मंदिर में तालाबंदी को लेकर उन्नीस लोगों के खिलाफ नामजद एफआईआर दर्ज के बाद दो लोगों की गिरफ्तारी हुई है। बाकी सैकड़ों लोगों के खिलाफ अज्ञात एफआईआर Tamar थाना में दर्ज है।